नमस्कर साथियों, आज से हम चाटवर्क शुरू कर रहे हैं, चाटवर्क आपको ट्रेस्टियल एंड कोस्टल नेविगेशन के पेपर में पूछता है, TCN का पेपर दो पार्ट में डिभाइड रहता है, एक पार्ट A और दूसरा पार्ट B, पार्ट A में चाटवर्क रहता है, यहाँ पर सबसे पहले आप TCN का सिलेवर्स समझ जाईए, इससे आपको एडिया लगेगा कि हमको क्या क्या परना है, उसके बाद हम आपको इसका टाइम मेनेजमेंट बताएंगे, क्योंकि चाटवर्क के पेपर में सबसे ज़्यादे टाइम कंजीम होता है, अस्पेसली पार्ट A में, क्योंकि इसका अंसर दो जग लिखना होता है, एक तो आपको चाटवर्क पर पूरा प्लोटिंग करना है, फिर अंसर सिट पर आके, वह प्लोटिंग का रफ डाइग्राम बनाना है, और अंसर लिखना है, इससे आपका टाइम कंजीम ज़्यादे होता है, तो TCN के पेपर में टाइम मेनेजमेंट काफी ज़्यादा ज़रूरी है, और जो टाइम मेनेजमेंट हम आपको बताएंगे, आप वैसे ही चलिएगा, क्योंकि TCN के पेपर में बहुत लोगों का एक दू क्वेस्चन आधा दूरा चुड़ ज़्याता है, तो टाइम मेनेजमेंट काफी ज़्यादा ज़रूरी है, TCN का पेपर टोटल 200 मार्क्स का रफता है, इसमें आपको 140 नमर लाना है पास होने के लिए, अर्थात पासिंग परसेंटेज 70 परसेंट है, और TCN के पेपर में यदि आपने एक क्वेस्चन गलत कर दिया, गलत कहने का मतलब प्रिंस्पल मिस्टेट, यदि आपका अंसर नहीं मिल रहा है, अब बाकी सब चीज सही है, तो कोई बात नहीं है, लेकिन आपने प्रिंस्पल मिस्टेट किया है एक क्वेस्चन में भी, तो आप बाउन्डरी लाइन पर आ गए, आप यहाँ पर पास भी हो सकते हैं, और फेल भी हो सकते हैं, और कहीं खुदा ना खास, दो कोश्चन में आपने प्रिंस्पल मिस्टेट कर दिया, तो आप मान लिजिये आपका रिजल्ट वहीं पर हो गिया, 99.99% चांसे कि आप फेल हैं, फिर आपको भगवान ही बचा सकते हैं, सरवेर कहीं अच्छा से ध्यान नहीं दियें, फ्रसा तेजी में क्वेश्चन चेक कर दियें, तो फिर आप पास हो सकते हैं, अन्यथा आप फेल हैं, तो प्रिंस्पल मिस्टेक आपको नहीं करना है, यदि अंसर नहीं मिलता है, तो कोई बात नहीं है, दो चार फांक नमर करता है, आप पास हो जाईएगा, इसलिए TCN का सारा कॉंसेप अच्छा से समझके रखिएगा, अब आप आईए सिलेवस पर, शाटबर्ट में टोटल जो है चार फ्रस्टन पूछेगा, जिसमें फ्रस्टन नमर वन आपका कमपसरी है, प्रस्टन नमर वन राता है, पैसेज प्लानिंग पर, आपको यह प्रस्टन का सलूशन हर हाल में करना है, आप इसको छोड नहीं सकते हैं, आपको जितना आता हो, आधा अधूरा आता हो, आपको आधा अधूरा ही बनाना है, लेकिन हर हाल में बनाना है, यह तीन question रहता है chart plotting पर और इस तीन question में से कोई दो question का आपको अंसर करना है, attempt any two, आप सबसे पहले तीनो question को पर लिजिएगा, और आपके लिए जो दो question सबसे असान रहेगा, उसका आप solution किजिएगा, देखा हिसकी में दाएं बाएं देख के solve मत किजिएगा, कि बाएं वाला कौन बना रहा है, हम भी वही बनाएंगे, आपको easy कौन लग रहा है, वही दो question, तो यहाँ पर आपको पता चल गिया, part A से तीन question का अंसर करना है, जिसमें question नमर वन कमपसरी है, बाकी जो तीन question बच गिया, उससे कोई दो question, और part A का total value रहता है 90 marks, तीन question का अंसर करना है, तीनों के लिए 90 marks, अर्थाक एक question के लिए 30 marks, 30 marks every question, यदि आपने एक question गलत कर दिया, 30 marks आपका गया, फिर आपको 170 में से 140 लाना है, या काफी tough हो जाएगा, इसलिए हम कहा रहे हैं कि आप boundary line पर आ जाईएगा, आप कहीं दो question गलत कर दिया है, तो फिर तो आप फेली हैं, इसलिए TCN और CN का paper, जिसका passing percentage 70% है, यहाँ पर आपको error करने का गुण जाईज काफी कम रखना है, बाकी सब पेपर में चल जाता है, क्योंकि passing percentage 60% और 50% है, लेकिन यहाँ नहीं, अब आप आईए part B में, part B total रहता है 110 marks का, part B में total आपको 4 question देगा, और 4 question कम पसरी है, यहाँ पर आपको छूट नहीं देता है, कि चून के आप अंसर किजिए, आपको 4 question देगा, 4 question आपको solve करना है, part B का सबसे पहला question होगा question number 5, यह राता है डेजवर्क पर, question number 5 डेजवर्क रहेगा, question number 6 रहेगा GC, great circle sailing, GC पर एक question, question number 7 रहेगा, tide calculation, और tide calculation हम आपको काफी अच्छा से बताएँ है, और question number 8 रहता है, चाहे तो आपको पूछ दे, chart correction के बारे में, chart correction पर short note, या आपसे chart पर जो symbol रहता है, उसके बारे में पूछ दे, या normal chart बर्क में जो definition पूछा जाता है, और जो आपको आना चाहिए, उसके बारे में भी पूछ सकता है, तो question number 8 एक तरह का definition type रहता है, अब यहाँ पर marking system क्या है, question number 8 बीस नमर का रहता है, और बाकी जो तीन question बच गिया, यह तीनो 30-30 नमर का रहता है, तो यहाँ पर देख लिए, 6 question 30 नमर का, 36 180 और 1 question 20 नमर का, और यदि question number 8 में symbol पोच दिया, तो आपके लिए easy है, क्योंकि यह भी numerical type हो जाता है, आपको पूरा के पूरा नमर मिल जाता है, और इससे चोड़ी करने में भी यहसानी डाता है, कैसे, दाएं बाएं देख के आप मार सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग दोस्त जो है, ग्रूप में एक जान देते हैं, तो पहले से ही बात करके रखते हैं, कि हम बातरूम के बहाने जाएंगे, तुम अंसर सित्फ रख खोल के रखना, हम सिंबल उमल रहेगा, तो देख लेंगे, तो अब आपको TCN के पेपर का सिलेवस का आईडिया हो गया होगा, अब हम आते हैं, TCN के पेपर में टाइम मेनेजमेंट, क्योंकि यह काफी जरूरी है, और अब ही जो हम आपको टाइम मेनेजमेंट बता रहे हैं, आप वही फॉलो किजिएगा, मेरा बताया हुआ टाइम मेनेजमेंट आप फॉलो किजिएगा, तो 99.9% चांस है, कि आपका एकजाम में टाइम के चलते क्वेश्चन नहीं छुटेगा, यदि क्वेश्चन आता ही नहीं है, तब तो अलग बात है, लेकिन क्वेश्चन आ रहा हो, और उसके बाद भी तिन घंटा में पेपर नहीं हुआ, इसका मतलब है कि आपको टाइम मेनेजमेंट नहीं आता है, तो इसलिए टाइम मेनेजमेंट टिसीन में जरूरी है, और जैसे मैं बता रहा हूँ, आप गांठ बांद लिजिएगा, वही फ़ौलो किजिएगा, दखिए, टिसीन का पेपर के लिए आपके पास थिडी आवर का समय है, मतलब 120 मिनर, टिसीन के पेपर में सबसे पहले आपको पार्ट B का अंसर करना है, हम क्या करें, सबसे पहले पार्ट B, और पार्ट B को आपको डेर घंटा में खतम कर देना है, अर्थात 90 मिनिट में, उससे ज़्यादे नहीं, पार्ट B में टोटल 4 पोस्चन है, इस 4 कोस्चन में, जो सबसे लास्ट कोस्चन होता है, अर्थात कोस्चन नम्मर 8, इसके लिए केवल आपको 10 मिनिट रखना है, मैक्सिमम 10 मिनिट, 10 मिनिट बहु ज़्यादा है, या तो आपको 4 सिंबल रहेगा, तो याद रहेगा, तो फटा-फटा आपसे बन जाएगा, नहीं रहेगा, तो लास्ट में आप दाएं-बाएं देखके, पता चल गिया तो ठीक है नहीं, तो कोई बात नहीं है, छोटा-छोटा चर-पांच को डिपनिशन रहता है, दो-दो मिनट में आपसे फटा-फट लिखा जाएगा, तो कोईस्चन नम्मर एट के लिए वनली 10 मिनट, बाकी बचा आपको 3 कोईस्चन, इस 3 कोईस्चन के लिए आपके पास है 80 मिनट, मतलब परतेक कोईस्चन के लिए 25, 75, 26, लगभग 26 मिनट, 26 मिनट एवरी कोईस्चन, अर्थात कोईस्चन नमर 5 पर आपको 26 मिनट देना है, कोईस्चन नमर 6 पर 26 मिनट और कोईस्चन नमर 7 पर 26 मिनट, सबसे पहले आप कोईस्चन नमर 5 को बनाईएगा, उसके बाद question number 6, question number 7 और उसके बाद question number 8 आपका part भी complete हो गिया एक question पर 26 मिनट से जादे नहीं हिदम घरी के time से 26 मिनट में बन गिया तो ठीक है नहीं बना तो जितना आप बनाए है उतना बनाके छोड़ दीजिए और आपको अंताजा लगता है कि अभी एक page आओर लगेगा या आदा page आओर चाहिए तो उतना page भी आप छोड़ दीजिए क्योंकि time बचेगा तो खिर आँगे solution कीजिएगा और प्रतेक page पर कोना में आप PTO लिख दीजिएगा page turn over इससे जो copy चेक करेंगे उनको idea लगेगा कि आँगे out solution है नाता कभी-कभी साधा page छोड़के sorry कभी-कभी साधा page देखके examiner को लगता है कि आँगे answer नहीं है इसलिए PTO भी लिख दीजिएगा जो answer seat रहता है answer seat के एकदम नीचे जो नीचे का margin रहता है वहाँ पर PTO और यदि 26 मिनट हो गिया है और आपको लगता है कि एक 2 मिनट में question solve हो जाएगा तो फिर आप एक 2 मिनट, 3 मिनट या 4 मिनट, maximum 3-4 मिनट आप extra ले सकते हैं लेकिन तभी लिजिएगा जब आपको 100% मालूम है कि 4 मिनट में हमारा final answer आ रहा है यदि आप फंस रहे हैं तो 26 मिनट टाइम दिजिए और next question नहीं तो क्या होगा एक ही question बनाने में आप ले लिजेगा एक घंटा और बाद में आपको time बचेगा नहीं और time नहीं बचने के चलते पूरा question ही छुड़ जाएगा तो कम से कम आधा बनाईएगा तो आपको 30 में से 15 नमर तो मिल जाएगा और next question बना दिजेगा तो आपको उसमें से 30 में से 25, 26, 27, depend on your answer वो भी मिल जाएगा नहीं तो 30 नमर के फेर में एक पूरा 30 नमर तो आप ऐसे ही गमा दिएगा और इसमें से 30 में से कितना मिलेगा भगवान ही जाने तो आपको time management आना जरूरी है तो यहाँ पर आप समझ गए है TCN के paper में सबसे पहले part B को solve करना है part B के लिए only 90 minute question number 5 के लिए 26 minute, question number 6 के लिए 26 minute, question number 7 के लिए 26 minute last का 10 minute आपको देना है question number 8 पर आपका part B हो गया complete अब part B जब complete हो जाए, तो फिर आप आईए part A पर part A के लिए आपके पास देर घंटा का time है और देर घंटा का time भी आपको हो सके insufficient लगे क्योंकि चाटवर्क में time जादे खाता है part A में question number 1 का solution सबसे last में करना है जब last का 30 minute आपका है, तो question number 1 का solution करना है बहुत लोग क्या करते है, part B खतम करते है और part A में question number 1 को सबसे पहले solve करते है तो आप ऐसा मत किजिएगा, लेकिन आप ध्यान रखिएगा यह compulsory question है, और last के 30 minute जैसे ही बचे आपको question number 1 पर चले आना है, बाकी question बने या नहीं बने हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं, कि passage planning कभी भी perfect नहीं होता है आप चाहे तो इसको एक घंटा लेके बनाए 30 में से 21, 22, 23, उससे ज़्यादे नमर नहीं देते हैं सर्वेयर तो 21, 22, 22, 23 नमर के लिए आप 45 minute, एक घंटा टाइम बरबाद मत किजिए आदा घंटा दिजिए, आदा घंटा में sufficient है कि आपको 18, 19 मिल जाएगा बहुत अच्छा से बना दिए तो 21, 22, यह इसका maximum marks है उससे ज़्यादे तो आपको देंगे ही नहीं तो दुचार नमर एक्स्टरा लेने के लिए एक्स्टरा टाइम बरबाद मत किजिए उतना टाइम में आपको 15, 20 नमर मिल सकता है दूसरा कोस्टन में तो आप उस पर ध्यान दिजिए तो कोस्टन नमर वन को सबसे लास्ट में लेकिन ध्यान रखना है यह कमपसरी कोस्टन है लास्ट का 30 मिनट जैसे यहीं घड़ी के सुई मारे आप आजाईए कोस्टन नमर वन पर और कोसिस किजिएगा कि आप लोग सभी अपना प्रसनल घड़ी पहन के जाएं इससे आपको टाइम का एडिया लगता रहेगा क्योंकि कभी-कभी एक जाम हल में अचानक घड़ी पर नजर पड़ता है अरे बाप, एक घड़ा टाइम बचा है, पच-पच कोस्टन बाती है तो फिर दिमागे आपको उड़ जाता है हाथ में घड़ी लगा रहता है तो बीच-बीच में आपको ओटमेटिक नजर पड़ जाता है कि एतना टाइम और बचा है तो पार्ट बीच खतम होते ही आपको सबसे पहले Q2, Q3 और Q4 को परना है अब इसमें से आपको चून लेना है कौन दो Q2 हम असानी से सौल्व कर सकते हैं तो सबसे पहले या दो Q2 को सौल्व कर लिजिये और एक Q2 के लिए मैक्सिमम तीस मिनट, मैक्सिमम है और चार्टवर्क में कभी-कभी तो आपको पोर्ट ही खोजने में एक दू मिनट लग जाता है कौन सा पोर्ट कौन सा लाइट हाउस है यही खोशते-खोशते आपको दुचार मिनट टाइम बरबाद हो जाएगा तो कभी आपका इस्ट्रुमेंट बॉक्स गिरेगा कभी दूसरे का गिरेगा कभी पहले रूलर हील जाएगा तो चार मिनट चार्टवर्क में ऐसे ही बरबाद हो जाता है और अंसर भी लिखना है दो जगह पहले चार्टवर्क पर पूरा प्लॉटिंग किजिए जब प्लॉटिंग हो जाए तरफ डाइग्राम अंसर सिट पर डालिए फिर अंसर लिखिए तो इसमें टाइम जाता है इसलिए आप लोग ओभर कॉन्फिडेंस में नहीं रहिएगा बहुत लोग क्या करते हैं चार्टवर्क पर प्लॉटिंग कियें और अंसर सिट पर डाइरेक्ट क्वेस्चन नमर टू का अंसर लेटिटिट इतना लंविचूड इतना तो इससे आपको नमर कम मिलता है चार्टवर्क के कॉस्चन में आप कम से कम रफ डाइग्राम अंसर सिट पर जरूर ड्रा कर दिजिए इससे आपका इंप्रेशन अच्छा बनता है और बहुत सारा एक जामनर तो ऐसा है कि अंसर देखते हैं अंसर लगभग दम मिलता जूलता है चोकि चार्टवर्क में भी एकजेक्ट अंसर किसी से मिलता नहीं है थोरा बहुत अंसर में लेटिटूड लंविचूड में अंतर है तो चलता है और अंसर सीट पर ही वह डाइग्राम देख लेते हैं हाँ प्रोसीजर सही है इसका मतलब है चार्टवर्क पर यह प्लोटिंग अच्छा से किया होगा तो चार्टवर्क पर अतना अच्छा से ध्यान ही नहीं देते हैं तो वहीं पर आपको 30 में से 25, 26, 24 जैसा आप लिखे हैं उसके इंसाब से मिल जाता है तो आप लोग हर हाल में रफ डाइग्राम अंसर सीट पर जरूर बनाईएगा तो पार्ट ए का question number 2, 3, 4 इस तीनों में से दो question को सबसे पहले attempt कीजिए एक question के लिए 30 marks और इसके लिए 30 minute भी जैसे ही 30 minute हो जाए यदि आपका answer कुड़ा solve नहीं हुआ तो वतनाही पर छोड़ दिजिए उसके बाद next question पर बढ़ जाएए और जब last का 30 minute बचे तो खिर आप passage planning पर आजएए तो ये था TCN के paper का time management और यदि आप घर पे practice करते हैं TCN के paper में तो एक question के लिए 30 minute sufficient है आप कोसिस किजिएगा कि 20 से 25 minute में आपका solution हो जाए और last में जो time बचेगा उससे आपका revision हो जाएगा या जो question अधूरा रह गया है वो आपका solve हो जाएगा और यदि आपका practice अच्छा है तो आप part B का प्रते question 20 minute के अंदर solve कर सकते हैं क्योंकि question तो fix रहता है format भी आप जान रहे हैं बस फटाफट Kelsey चलाना है और आपको लिखना है और time उसी को जादे लगता है जो एक दू बार घर पे बना लिए हैं कहें कि अब तो हम बना लेंगे डिरेक्ट चलेंगे एक्जाम होल में तो वहाँ पर आप सोच सुच के लिखते हैं उसी में time आपका loss होता है आपको concept आगिया तो आप practice किजिए practice करके time को कम किजिए अर्थात आप fast solution किजिए जब आपका speed fast हो जाएगा तो आपको एक्जाम देने में भी मन लगेगा तो ये आपका all about time management अब बहुत लोग चाटवर्क के book के बारे में पुछते हैं काते हैं कि सर कौन सा book अच्छा है दूबे साहे वाला या पूरी साहे वाला या बहुत सारे और भी राइटर है तो चाटवर्क का सारा के सारा book अच्छा है आप कोई एक book follow कर सकते हैं और आपके इंचूट या college में जो book आपको पढ़ाये जाता है वही book आप follow किजिए इससे आपका total basic concept पूरा complete हो जाएगा और इसके बाद आप चले आईए question bank पर जो आपको second meant exam में पूछा है आपको दो-तीन book परने की जरूरत नहीं है book से आपको पूरा basic concept clear हो जाएगा उसके बाद question bank पर आईए और पिछला 20-25 exam में जो paper पूछा गया है उसको आप solve कर लिजिए आपको automatic confidence आजाएगा हम question कैसे solve कर सकते हैं और चाटबर के question को थोरा सा समझने में भी तकलीप होता है book में जैसा question देता है वैसा exam में पूछता नहीं है यहाँ पर बहुत सारा concept लगा दिता है और फिर आपको पता करना होता है यह question कैसे solve होगा book में तो आपको chapter by अलग-अलग बाट के दिया है तो आपको पहले ही से मालूम है यह vertical sextant angle है यह horizontal sextant angle है यह three point bedding है यह rising dipping of light है लेकिन जब exam में question आता है तो वहाँ तो chapter by बाटा हुआ नहीं है यह chapter से यह question है आपको पता करना होता है यहाँ पर इस question में कौन concept लगेगा इसलिए exam में थोड़ा लोग confused होते हैं और यह confusion तभी होगा जब आपका concept clear नहीं है तो हम आपको पूरा concept आपको बताएंगे जिससे आप असानी से पकर सकते हैं यह question किस प्रकार बनेगा और हम आपको बार बार बताते हैं maximum video application पर आएगा इसलिए जो भी join करना चाहते हैं आप लोग application पर ही join किजिएगा क्योंकि आप लोग YouTube पर join करते हैं आपका चार्टवर्ग शुरू करते हैं अब सबसे पहले आपके मन में सवाल उठ रहा होगा इसका नाम चार्टवर्ग क्यों परा अर्था वाटी चार्टवर्ग या कोई कह दे define चार्टवर्ग तो आप उनको क्या बताईएगा और ऐसा question आपसे oral-oral में पूछा जाता है चार्टवर्ग में आप क्या करते हैं ship का position fix करते हैं fixing ship position on chart by various method बहुत सारा method आप apply करते हैं three point bearing, running fix, running fix width, leeway and current horizontal sextant angle, vertical sextant angle, raising dipping of light तो fixing ship position on chart using various method और क्या काम करते हैं lay down of shape course from point A to point B शार्टवर्ग के द्वारा आप एक जगा से दुसरे जगा जाने के लिए safe course का पता करते हैं ship का position चेक करते हैं जब vessel course को follow करता है checking vessel position when following the course और यह सब हम क्यों करते हैं to ensure safe passage of ship तो यही हमारा चार्टवर्ग कहलाता है तो चार्टवर्ग को आप क्या define कर सकते हैं fixing ship position on chart by various method फिर कॉमा देके लिख सकते हैं lay down of shape course from point A to point B and checking ship position while following course to ensure safe passage of vessel is known as चार्टवर्ग अब चार्टवर्ग का main player है चार्ट ता आपको यहां पर चार्ट के बारे में थोरा सा basic knowledge होना चाहिए यदि आपको चार्ट के बारे में basic knowledge नहीं है तो फिर आप चार्ट को अच्छा से यूज नहीं कर सकते हैं तो हम यहां पर चार्ट के बारे में basic knowledge थोरा सा दे देते हैं ship navigational purpose के लिए चार्ट यूज करता है और उस चार्ट को हम लोग बोलते हैं navigational chart navigational chart में ship के navigation से related जो जो information चाहिए वो सारा चीज दिया रहता है example के तौर पर depth of water nature of bottom bottom में कैसा mud है, soft mud है, clay है यह सारा चीज या hard mud है, यह सारा चीज दिया रहता है lighthouse का detail दिया रहता है detail of coastline जो danger आसपास है उसके बारे में भी दिया रहता है जो भी navigational add से आसपास वो सारा चीज आपको chart work में दिया रहता है और उसी के मदद से आप navigation करते हैं इसी लिए इसको बोलते हैं navigational chart अब भी हम chart के बारे में मोटा मोटी overview दे देंगे क्योंकि हमको जल्दी से जल्दी practical question पर आना है जो question retain exam में पुछता है तो question solve करने के लिए chart के बारे में जतना जरूरत हो उतना ही हम आपको बताएंगे इसलिए शुरू के एक दू लेक्चर आपका basic रहेगा और उसके बाद direct syllabus पर लेकिन यह basic भी काफी अच्छा से सुन लिजिएगा क्योंकि यह भी question solve करने में काम आएगा और इसके साथ ही साथ most important आपको oral में काम आएगा और एक दू लेक्चर के बाद direct हम second mat का जो plotting वोला syllabus है उस पर हम आ जाएंगे अब देखिए आप तो जान गए ship को sell करने के लिए navigational chart चाहिए अब आप लोगों के मन में सवाल उठ रहा होगा navigational chart बनता कैसे है देखिए navigational chart mainly दो projection पर बनता है एक होता है marketer projection और दूसरा होता है nomonic projection इस दोनों के बारे में आप लोग सुने होंगे आप नहीं सुने हैं तो जान लिजिए आप से oral में पूछा जा सकता है और most of the navigational chart अर्थात 95% navigational chart marketer projection पर बनता है only 5% chart ही nomonic projection पर बनता है अब इस दोनों के बारे में भी आपको idea होना चाहिए सिर्फ आपको एक चीनिया की तरह नाम नहीं रखना है अब आप देखिए marketer projection होता क्या है अब यह मैं आपको marketer projection बता रहे है हम माल लेते हैं यह आपका अर्थ है जो हम लोग globe बनाते हैं यह आपका globe है अब यह globe जो है आपका बना हुआ है glass का transparent है इधर से उधर देख सकते हैं और इस glass पर जैसे जो normal मांचित रहता है world का यह सारा चीत बना हुआ है किधर land है, किधर sea है और sea में कहां पर कतना depth है कहां पर कौन सा light house है कहां पर danger है यह सारा चीत आपका इस globe पर डाला हुआ है अब marketer projection में क्या होता है यह जो 3D figure आप देख रहे हैं इस 3D figure को आपको 2D page पर डालना है जो चार्थ हम लोग use करते हैं अब यहां पर मान लेते हैं यह आपका center है अब इस center पर आप मान लीजिए एक bulb जला दीजिए तो आप यहां पर bulb को light कर दीजिए यह आपका bulb जो है जल रहा है यह है glass का और transparent है तो light जो है इधर से बाहर की और ऐसे निकलेगा अब जिस area का आपको चार्थ चाहिए वहां पर paper जो है ऐसे round करके लगा दिया जाता है यहां पर delete हो गया द्वारा से हम ड्रा कर दे रहा है यह आपका globe है और जिस area का आपको चार्थ बनाना है वहां पर cylindrical shape में इस globe के चारो तरफ ऐसे round करके paper लगा दिया जाता है और चार्थ बनाने का काम बहुत expert लोग करते हैं क्योंकि पूरा angle distance, पूरा dimension सब चीज जो है एकदम fix होना चाहिए तो यह खिलावना वाला काम नहीं है चार्थ बनाने में बहुत expertise की जरूरत होता है बस हम आपको over view बता रहे हैं चार्थ बनता कैसे हैं तो cylindrical type page लपेट देते हैं यहाँ पर bulb जला दिये अब इससे क्या होगा globe पर जो भी figure रहेगा जो भी mark रहेगा वह सारा इस paper पर print हो जाएगा अब जिस area का चाहिए उस area का इन लोग ऐसे करते हैं अब मर्केटर प्रोजेक्शन का फैदा क्या होता है मर्केटर प्रोजेक्शन में हमको जो चार्थ मिलता है वह चार्थ में meridian जो है एक दूसरे के parallel और state line में रहता है वह देखे होंगे मर्केटर प्रोजेक्शन पर नुमोनिक प्रोजेक्शन का चार्थ काफी कम ही लोग देखे होंगे और यह जरूरत पड़ता है जब हम GC Sailing करते हैं अब यह हम आपको समझाएंगे रंब लाइन सेलिंग में अर्थात रंब लाइन कोर्ट में हमको मर्केटर प्रोजेक्शन ही चाहिए और नर्मली हम यही फॉलो करते हैं इसलिए मैक्सिमम लोग मर्केटर प्रोजेक्शन वाला चार्थ देखे होंगे यहां पर मेरिडियन अस्टेट लाइन में रहता है और जो पारलेल अफ लाइटिटूड रहता है यह भी अस्टेट लाइन में रहता है और मेरिडियन पर परपेंडिकूलर रहता है और जो रंब लाइन कोर्ट रहता है अब रंब लाइन कोर्ट से लोग confuse मत होईएगा रम लाइन कोर्स कहने का मतलब आप ठेट में समझे आपका कोर्स जो आप कोर्स decide करते हैं यह कोर्स मर्केटर चार्ट पर a state line में आपको मिलता है लेकिन same ही कोर्स और same area का चार्ट यदि नोमोनिक प्रोजेक्शन पर बना हुआ है तो यहाँ पर रम लाइन कोर्स कर्ब मिलेगा कर्ब टुवार्ज पोल तो मेरीनर को चाहिए कोर्स अमेशा a state line ताकि उसको पता चलते रहे हम कैसे जा रहे हैं अब यह सल हमारा कहा पर है लेकिन जब globe पर आप लोग देखते हैं तो meridian a state line में एक दूसरे के parallel नहीं रहता है यह पोल पर converge होता रहता है आप लोग देखे होंगे तो marketer projection में यहाँ पर distortion होता है तो उतना detail अभी आप मत जानिये सिर्फ आप यही जानिये marketer projection में चार्ट कैसे बनता है और नर्मली जो आप चार्ट यूज करते हैं वह होता है marketer projection पर तो यदि आप से surveyor पूछ दे जो चार्ट आप नर्मली यूज करते हैं वह कौन सा projection पर बनता है तो आप बताईए marketer projection पर marketer projection का characteristic क्या होता है meridian parallel और a straight line में रहता है parallel of latitude वाला लाइन भी एक दुसरे के parallel और a straight line में रहता है और meridian पर perpendicular रहता है एक दुसरे को right angle पर intersect करता है और इस पर rum line course a state line में draw होता है तो आपको यतना marketer projection के बारे में जानना जरूरी है अब आप समझे marketer chart पर latitude, longitude, distance यह सब कैसे हम major करते है longitude आपको read करना है जिधर meridian वाला line जाता है अर्थाथ यह horizontal line पर और latitude read करना है जिधर parallel of latitude रहता है अर्थाथ vertical line पर दोनों side marking दिया रहता है तो latitude, longitude हो गया आपका बचा distance distance आपको हर हाल में latitude वाला scale पर major करना है अर्थाथ जिधर आप latitude read करते हैं जिधर longitude read करते हैं उधर कभी भी distance आपको नहीं लेना है तो distance के लिए एक point तो यह हुआ दूसरा आपको क्या ध्यान रखना है distance आपको हमेशा mean latitude पर major करना है हम माल लेते हैं यहां पर अभी जो हम blue से mark कर रहे हैं हम माल लेते हैं यह आपका course है इस दोनों के बीच में आपको distance major करना है हम माल लेते हैं यह वाला जो point है इसका latitude का value हम माल लेते हैं 10 degree और यह जो दूसरा point है इसका हम माल लेते हैं 11 degree अब यहां पर इस दोनों point के बीच में distance major करना है तो हम आपको बताएं distance हमेशा mean latitude के बीच में major करना है तो आपको divider से यहां पर ऐसे distance major ले लेना है दोनों point के बीच में और इस divider को 10 और 11 degree के बीच में अर्थाप 10.5 degree पर major करना है इस दोनों के बीच में यहां आएगा आप डाइग्राम से भी देख सकते हैं एक यहां है एक यहां है तो roughly इसके बीच में यहां हुआ तब इस divider को यहां पर read किजिएगा और आप जानते हैं एक minute delete ब्रावर one nautical mile तो यहां पर जतना minute का latitude होगा उतना mile distance होगा क्योंकि बहुत लोग क्या करेंगे divider से यहां पर measure करेंगे और हो सके तो यह यहां पर measure करेंगे कितना minute आ रहा है तो यह गलत हो जाएगा क्यों? क्योंकि marketer projection में parallel up latitude के बीच में distance fix नहीं रहता है जैसे जैसे latitude का value higher होता है वैसे वैसे एक दूसरे latitude के बीच में sorry parallel of latitude वाला जो line रहता है उसके बीच में distance बढ़ जाता है अर्थात distortion बढ़ जाता है इसलिए distance हमेशा आपको mean latitude के बीच में measure करना है अब माल लेते हैं distance में आपना है 5 degree से लेके 8 degree तक तो 5 से 8 degree के बीच क्या हुआ 6.5 degree अब chart पर 6.5 degree जहां रहेगा वहीं पर हम divider को लगा के measure करेंगे अब माल लेते हैं distance बहुत बढ़ा है 60 mile का तो divider तो ये एक बार में 60 mile को नहीं measure करेगा तो हम 6.5 degree mean लेके यहां पर हम क्या करेंगे 10 mile या 15 mile का divider हम set कर लेंगे जो भी आपको convenient लगे 10 mile मतलब 10 minute का delay अब divider को set कर लेंगे हम माल लिएं 10 minute लिएं अर्थाथ 10 mile अब distance वाला line पर आएंगे measure कर लेंगे यह 10 mile वाला जो हम set किये हैं कितना बार आ रहा है एक बार करेंगे 10 mile, 20 mile, 30 mile, 40 mile जो भी आए माल लेते हैं 5 बार आ गिया तो यह हो गिया अब बाद में जो बच गिया यदि पूरा 10 mile नहीं हो रहा है तो फिर divider से लेंगे कितना है और जतना divider पर आएगा फिर बीच में आके measure कर लेंगे कितना mile दे रहा है माल लेते हैं आ गिया 6 mile अर्थाथ 6 minute का delay तो 6 mile हुआ तो 50 plus 6, 56 mile तो distance आपको हर हाल में latitude अस्केल पर लेना है और mean latitude पर measure करना है यह नहीं कि बरका चाट है तो जहां मर्जी जहां ले लिए आप जहां पर ड्रा किये हैं course उसी के सामने बीच में आप divider से measure किजिए यह नहीं कि course ड्रा किये नीचे आप measure कर रहा हैं बहुत उपर या बहुत नीचे जहां पर ड्रा किये हैं उसी के बीच में इससे जो distortion होता है इस distortion के कारण जो error आता है वह error खतम हो जाता है नहीं तो आपका distance गलत बताएगा इसलिए चार्ट वर्क में जो चीज का जरूरत है वह सारा basic चीज अभी हम आपको बता दे रहे हैं क्योंकि basic चीज भी बहुत लोगों को नहीं आता है तो ये तो आप समझ गए मर्केटर प्रजेक्शन क्या होता है मुस्ली चार्ट मर्केटर प्रजेक्शन पर बना होता है इसका property क्या होता है और इस पर latitude, longitude और distance कैसे major करते हैं और आपका exam में मर्केटर चार्ट पर ही question आता है अब आप आईए नुमोनिक प्रजेक्शन पर नीचे जो कच्रा किया है इसको थोड़ा सा हम clear कर लेते हैं अब ही हम आपको बताए थे मर्केटर प्रजेक्शन के बारे में जब मर्केटर प्रजेक्शन पर चार्ट बनता है तो गलोब के चारो तरफ cylindrical टाइप पेपर को लपेट दिया जाता है लेकिन नुमोनिक प्रजेक्शन में सिर्फ पेपर को सरफेस पर रख दिया जाता है अर्था टेंजेंटियल इस पर एकदम टेंजेंटियल ऐसे रख दिया जाता है इसलिए नुमोनिक प्रोजक्शन को टेंजेंटियल प्रोजक्शन भी बोलते है बाकी सबचिस से अब यहाँ पर रखा गिया है लाइट यहाँ से जलाएगा तो यह वाला इरिया का पूरा मैप पेपर पर आ जाएगा और फिर उधर मसीन के दवारा जो भी मांचेतर बनेगा उसको प्रिंट कर दिया जाएगा तो यह होगिया आपका नुमोनिक प्रोजक्शन नुमोनिक प्रोजक्शन में ग्रेट सर्किल जो कोर्स होता है यह आपका अस्टेट लाइन में नजर आता है और यदि जी सी कोर्स को Markator Projection पर डाल दिजेगा तो यह Curve Type पर नजर आएगा और Markator Projection पर Rum Line Quartz और Straight Line में रहता है और इसको यदि Nomonic Projection पर डाल दिजेगा तो यह हो जागा Curve Type पर तो एक दुसरा के उल्टा है और Nomonic Projection Mostly जो है Higher Latitude के लिए यूज किया जाता है Higher Latitude पर Nomonic Projection में चार्ट असानी से बन जाता है और यदि आपको GC Selling करना है तो उस Case में भी Nomonic Projection की चार्ट की जरूरत होता है तो यह हम आपको बता दिए मोटा मोटी आइडिया के लिए क्योंकि मोटा मोटी आइडिया आपको होना चाहिए Nomonic Projection का आइडिया ना है तो भी चलेगा लेकिन Marketer Projection का आइडिया तो आपको हर हाल में होना चाहिए क्योंकि इस Projection पर यदि आप सवाल नहीं बताते हैं तो आपको फेल कर सकते हैं और यदि आपको डिटेल में परना है तो जो Principal of Navigation का बुक है जोसेफ और रिवारी साहिब का उसमें आप लोग साहिए पहला या दूसरा चिप्टर में दिया हुआ है आप लोग देख लीजेगा वहाँ पर Marketer Projection और Nomonic Projection के बारे में बहुत अच्छा से बताया है आब आईए चार्ट का अस्केल के बारे में हम आपको बताते है नर्मली जो चार्ट बनता है वह तीन अस्केल पर बनता है या दुसरे सब्दों में कर सकते हैं On the basis of a scale चार्ट are three types एक होता है A small scale chart दुसरा medium scale chart और तिसरा large scale chart दखिए A small scale chart को ocean charts भी करते है अब आपको ध्यान कैसे रहेगा A small scale chart है मतलब है कि सब्चीज बहुत छोटा छोटा बनाया हुआ कि कहीं चार्ट में छोटा छोटा सब्चीज बनाया हुआ तो जब सब्चीज छोटा छोटा बनाया रहेगा तो आपको detail पूरा information नहीं देगा और A small scale chart को ocean chart इसलिए बोला जाता है क्योंकि एक ocean के लिए एक चार्ट अब एक चार्ट में पूरा Indian ocean कवर कर देगा एक चार्ट में पूरा North Atlantic ocean कवर कर देगा इसलिए इसको बोलते हैं ocean chart इसमें बहुत कम information दिया रहता है और इसको mainly use करते हैं planning के लिए जब आप passage plan कर रहे हो और A small scale chart को कभी भी coastal navigation के लिए आप यूज मत किजिएगा अब आईए medium scale chart medium scale chart को बोला जाता है coastal chart भी अब इसके नाम से ही पता आपको चल रहा होगा इसको आप postal navigation के लिए यूज कर सकते हैं जब भेसल कोई coast के along चल रहा हो तो आप postal chart का यूज करते हैं coastal chart एक छोटा geographical area को कभर करता है जैसे कोई coastal chart होगा जो मुंबई से लेके गोवा तक कबर करेगा फिर गोवा से निचे के लिए कोई आउर होगा उससे निचे के लिए कोई आउर होगा coastal chart medium scale पर बना रहता है इसमें बहुत सारा detail चीज दिया रहता है कहां सा कौन ने भी gasional light है कहां पर radio beacon है यदि कोई danger आपके पास है तो उस danger का marking कोई BTS है तो उसका marking तो ये सारा चीज आपको दिया रहता है जिससे आप post के किनारे असानी से sailing कर सकते हैं और इसका ascale ना तो बहुत जादे होता है ना तो बहुत कम होता है इसलिए post से safe distance बना के जो आपके कप्तान साहिब डिसाइड करें और जो आपका company के policy में हो बहुत सारा company काते हैं 50 nautical mile बहुत सारा company काते हैं post से 100 nautical mile तो जो भी आपका policy है post policy को follow कीजिए और post के along postal chart यूज कीजिए और यह रहता है medium ascale पर एक होता है large ascale chart large ascale chart को बोलते हैं plant chart या direct plants भी बोल देते हैं Bombay port का plant chart दे दीजे तो plant chart काफी large ascale पर बना होता है large ascale कहने का मतलब सब चीज बराबरा बनाया हुआ है port है तो यहाँ पर जेट्टी बराबरा बनाया हुआ है entrance है यह भी पुरा बरा में SMR किया हुआ है तो plant chart हम यूज करते हैं जब कभी port के अंदर अप्रोच कर रहे हैं या birthing के लिए जा रहे हैं या unbirthing हो रहे हैं port को छोड़के sailing में जा रहे हैं तो जब भी आप port का entrance करते हैं तो उस port के plan chart को यूज करते हैं अब इस chart में harbor के अंदर जो भी navigational ads है या navigation के लिए जो भी जरूरी चीज है वह सारा चीज marking किया रहता है chart का scale काफी बरा है इसलिए आप जानते हैं कि जब port में जाते हैं तो परते पांच मिनट पर आप position को draw करते हैं chart पर तो इससे आपको clear position भी पता चलते रहता है यदि small scale या medium scale chart रहेगा तो यहाँ पर error होने का chance ज़्यादा रहेगा तो जब भी आप harbor और port को approach कर रहे हैं तो आपको चाहिए plan chart इसलिए आप लोग देखे होंगे gadget ship में जब approach करते रहते हैं तो chart को transfer भी कर देते हैं normally आप लोग plan chart और bumbay port देखे होंगे उसमें वहाँ पर bumbay का इधर JNPT है इधर इंद्रा डॉक है उधर नावा सेवा है JNPT के अंदर यह सारा चीज आपको chart पर दिखता रहता है और एकदम बरा बरा अलग-अलग chart में आपको देखाता रहेगा और आपको ने भी गेतन के लिए हमेशा large scale chart यूज करना है उस area के लिए जो chart सबसे large scale में बना हुआ है वो आप यूज किजिए मान लेते हैं बंबे है तो बंबे के पास small scale area वाला भी chart होगा medium scale area वाला भी chart होगा large scale area वाला भी chart होगा तो जो chart का scale large है उसको यूज करने का कोसिस किजिए क्योंकि उस पर information जादे रहता है large scale है तो आपको बराबरा सारा चीज दिखेगा तो बराचीज में क्या होता है आपको दिक्कत नहीं होता है और passage planning का जब question आता है तो ये point आप लिख दीजिएगा use large scale chart of that area तो chart के बारे में एतना सारा चीज आपको जानना जरूरी था अब chart के description से related कुछ basic चीज है जो आपको मालूम होगा हम इसके बारे में विशेस बताएंगे नहीं जैसे title of the chart chart का title क्या होता है माल लेते हैं यह chart है इस chart का एक नाम होता है और इसका नाम क्या होता है जिस area के लिए यह chart बनता है अब example के लिए आप लोग देखे होंगे इंडिया बेस्ट कोस्ट चार्ट अब एक चार्ट में इंडिया का पूरा बेस्ट कोस्ट कभर किया हुआ है तो यह जरूर है यह medium to a small scale chart होगा तभी न एक ही चार्ट पर सारा चीज कभर हो जाएगा यह छोटा छोटा यह ज़्यादे ज़्यादे medium size में सब चीज को देखाएगा larger scale में देखाएगा तो एक चार्ट में कभर नहीं होगा उसी प्रकार आप देखे होंगे बंबे पोर्ट का प्लान चार्ट तो यह क्या हुआ title of the chart chart का नंबर भी होता है chart का नंबर आपको corner में उपर में और नीचे में लिखा रहता है और प्रतेख chart का अलग-अलग नंबर रहता है जो हाईड्रो ग्राफिक उफिस डिसाइड करता है ज Innerा चार्ट नंबर वान चार्ट नंबर वान का ताइटिल क्या है अर्थात कौन सा जोगरफिकल इरिया को कवर कर रहा है चार्ट नम्मर टू चार्ट नम्मर थी और से ही बहुत सारा चार्ट रहता है आप लोग को परना भी है जैसे 5065 या आपका चार्ट नम्मर है तिर आपको ब्रिटिश चैनल वाला चार्ट परना है तो ब्रिटिश चैनल चार्ट क्या हुआ यह हुआ आपका टाइटिल अब दा चार्ट इसी प्रकार डेट ओप अप्लिगेशन डेट ओप प्रिंटिंग फिर क्रेक्शन यह सब चीज आप लोग पर लिजेगा अभी हम आ जो चार्टबर्ग से रिलेटेड बेसिक डिपनेशन है जैसे लीडिंग लाइट, ड्राइंग हाइट, प्लेट डाइमेंशन, डेट ओप प्रिंटिंग, निव एडिशन चार्ट यह सारा चीज आप लोग पर लिजेगा आपको असानी से पता चल जाएगा फिर क्रेक्शन के बारे में पर लिजेगा, क्योंकि question नमर एट में आपको यही सारा चीज का basic definition पूछता है, या तो आप से symbol पूछेगा या basic definition पूछेगा, तो यह सारा चीज आप लोग पर लिजेगा, और जब plotting का हम पूरा syllabus कवर कर देंगे, उसके बाद हम time रहेगा, तो यह basic चीज कभ तो चार्ट के बारे में यतना सारा चीज आपको आना चाहिए, तो अब हम आपको समड़ी बता देते हैं, जब भी आप चार्ट यूज कर रहे हैं, सबसे पहला point यहा है, कि जिस area में आप navigation कर रहे हैं, उस area का जो चार्ट अबिलेवल है, उसमें large-scale वाला चार्ट यूज क अब चार्ट का title दिखा रहे है, टाइटिल के नीचे sounding का unit दिखा रहे है, चार्ट में sounding दिया रहता है न, तो sounding का unit दिखा रहेगा, दिखा रहेगा depth in meter, अब जतना भी चार्ट आता है, उस सब पर depth in meter ही रहता है, पहले जो चार्ट बनता था, उसमें depth in फैयदम भी रहता था, लेकिन एक बार आप लोग ध्यान दे दिजिएगा, तिसरा main point आपको ध्यान देना है, क्या distance हमेशा latitude a scale पर लेना है, जिधर latitude का marking रहता है, distance उधर ही major करते हैं, और distance हमेशा जहां से जहां के बीच में आप distance major कर रहे हैं, उस mean latitude के पीच में ही आपको distance major करना है, हम आपको अच्छा से समझा दिये हैं, distance हमेशा latitude a scale पर और distance major करना है, mean latitude के बीच में, और था, divider का एक लेक, mean latitude के उस side और दुसरा लेक, mean latitude के other side, जब भी आपको chart मिले, तो सबसे पहले आप देख लिजिए, chart पर जो latitude और longitude का a scale marking किया रहता है, उसका duration जो है, कैसे कैसे दिया हुआ है, जैसे दिया रहेगा, इधर माल लेते हैं, longitude है, 5 degree, उसके बाद 6 degree marking है, बीच में, छोटा छोटा पाँच लाइन, फिर ये को थोड़ा सबरा, फिर छोटा छोटा, फिर आउसी 7 degree, 8 degree, बहुत सारा chart में क्या रहेगा, यहाँ पर 5 degree, यहाँ पर 10 degree, और यह रहता है, small scale chart में, large scale chart में, आपको 5 degree यहाँ देगा, तो 6 degree यहाँ देगा, लेकिन small scale chart में, काफी near, near, जो है, marking रहता है, तो इसका आप लोग ध्यान दिजिएगा, उसी प्रकार latitude scale में भी रहेगा, देख लिजिएगा, यहाँ पर है, 7 degree north, उसके बाद, देखिएगा, 7 degree के बाद, 8 degree north कहाँ है, उसके बीच में कितना line दिया है, यह सारा चीज आप देख लिजिएगा, अर्थार, chart को overall आप एक बार देख लिजिएगा, जो आपको normally बार-बार यूज करना है, चोकि reading तो आपको यहीं से लेना है, इधर आप longitude को read किजिएगा, इधर latitude आउट distance को read किजिएगा, तो graduation आपको मालूम होना चाहिए, जो chart आप यूज कर रहे हैं, क्योंकि यदि graduation पर ध्यान आप नहीं दिजिएगा, तो जल्दिवाजी में अक्सर लोग गलती करते हैं, सब चीज सही कर दियें, और reading लेने के समय ही गलती हो गिया, तो answer आप से नहीं मिलेगा, और chart पर हमेशा आपको soft pencil से marking करना है, और soft वाला eraser आता है, उसी से आपको delete करना है, क्योंकि hard eraser से delete किजेगा, तो chart का जो page रहता है, वो अभी उपर वाला layer जो है, उखरना शुरू कर देता है, और pencil भी आपको चाहिए soft, एकदम soft line खिचाया, और जब erase करना हुआ, तो आपको असानी से erase हो गिया, क्योंकि बार बार एक ही chart को यूज करना रहता है, इसलिए hard pencil मत यूज किजिए, इनकी hard pencil एकदम pen की तरह permanent mark कर दिये, तो जब आप eraser से delete करने जाईएगा न, तो फिर भी marking रही जाता है, तो आप लोग वैसा काम मत किजिएगा, और tcn के exam में, जो chart मिलता है, chart में बहु सारा plotting पहले से किया रहेगा, exam के 10-20 मिनट पहले आपको chart मिल जागा, surveyर बुलेंगे, कि जो भी पहले marking है, उसको erase करो, तो यहाँ पर आप लोग चोड़ी करने का भी तरीका निकाल सकते हैं, आप eraser से erase कर दिजिए, जिससे लगे की erase हो गिया है, लेकिन हलका हलका line आपको नजर आना चाहिए, ऐसा क्यों? क्योंकि exam में यही chart यूज होगा, और जब यही chart यूज होगा, तो आपको question भी इसी chart से पुछेगा, तो हो सकता है, पहले से जो question के लिए diagram बना हो, वही question आप से भी paper में पूछ दे, तो इसलिए पहले से जो थोड़ा बहुत खींचा रहेगा, और यदि आपको plotting का idea नहीं है, तो थोड़ा सा देखिएगा, तो आप पकर सकते हैं, same question यह पहले से बना हुआ था, कभी-कभी ऐसा हो सकता है, तो यहां से आप लोग चोड़ी भी कर सकते हैं, इसलिए कहा गया है, चोड़ी करने के लिए भी दिमाग की जरूरत है, चार्ट पर campus रोज का marking रहता है, यह campus रोज आप समझ लिजिए, यह काफी important है, चार्ट पर campus रोज दो-तीन जगा मार्क किया रहता है, suitable जगा देखके दो-तीन जगा मार्क किया रहता है, campus रोज का यूज क्या है, bearing और course ड्रा करने के लिए, और जो course ड्रा किया हुआ है, उसका direction रीड करने के लिए, या दुसरे सब्दों में कहें, तो campus रोज का main काम है, direction को रीड करना, अब campus रोज को थोड़ा अच्छा से समझ लिजिए, क्योंकि इसमें काफी important चीज दिया रहता है, और इस पर आप से note भी पूछा जा सकता है, और oral में भी काफी question इस पर पूछा जा सकता है, आप देखे होंगे, campus रोज दो concentric सर्किल से बना होगा, सबसे outer वाला जो सर्किल रहता है, उस पर देखे होंगे, यहाँ पर नॉर्थ मार्क किया रहेगा, तो सबसे outer वाला सर्किल पर जो नॉर्थ मार्क किया रहता है, यह रहता है geographical north, अर्था true north, और inner जो सर्किल रहता है, इस पर भी meridian का मार्किंग रहता है, लेकिन यह जो meridian रहता है, यह आपका सो करता है magnetic meridian, तो true north के पास एक और north का मार्किंग रहेगा, अंदर वाला सर्किल पर, यह आपको सो करता है magnetic north को, ध्यान दिजिएगा, इसलिए हम बता रहे हैं, campus रोज काफी important है, और आप जानते हैं, true north और magnetic north के बीच में जो angle रहता है, उसको बोलते हैं variation, तो इस variation का value भी आपको campus रोज में दिया रहता है, campus रोज में east-west line रहता है, यह east-west line पर variation का value देदेगा, जतना degree का difference रहता है, यहाँ पर देदेगा, माल लेते हैं 2 degree, और variation का नाम east है की best है, आपको यहाँ से भी पता चल जाएगा, यदि magnetic north, true north के east-ward में है, तो यह east होगा, और नहीं तो इधर रहेगा, left side, तो यहाँ पर best होगा, तो यहाँ पर variation देदेगा, उसके बाद bracket में year देदेगा, माल लेते हैं 1992,2001, यह year क्या देखाता है, यह year देखाता है, जैसे माल लेते हैं यहाँ पर 1992 दिया हुआ है, तो यहाँ बता रहा है, 1902 में इस place पर variation का value 2 degree west था, जो भी आपको campus रोज में रहेगा, वो आप ले लिजेगा, तो यहाँ आपको साल बता रहा है, तो आपको यहाँ पर पता चल गिया, 1902 में variation 2 degree west था, अभी चल रहा है 2003, 2003 में कितना होगा, यहाँ कैसे पता चलेगा, sorry, 2023 चल रहा, तो बाद में और 23 के बीच में कितना साल का difference हो गिया, 31 साल, तो 31 साल का difference भी आपको निकालना होगा, यहाँ आपको कैसे पता चलेगा, yearly केतना change होगा, variation यह भी आपको बगल में दे देगा, माल लेते हैं, दे दिया 0.2 degree, यहाँ आपको italic में लिखेगा, हलका तीरचा, तो एक साल में variation यहाँ पर 0.2 degree चेंज हो जाएगा, अब 0.2 degree से increase करेगा कि decrease करेगा यह भी campus रोज में लिखा रहता है, और इस पर जब हम practical question लेंगे, तो आपको अच्छा से समझ में आ जाएगा, अभी हम आपको बता दे रहे हैं, मोटा मोटी, और जो समझ गए अच्छा बात है, नहीं समझ है, तो question के समय आप अच्छा से समझ जाएगे, तो जो yearly change का value रहता है, यह भी आपको दे देगा, तो yearly change के value से, आप असानी से निकाल सकते हैं, अभी present में इस जगह पर variation का value कितना है, और यह हमको हर हाल में चाहिए, तभी आप campus course से true course निकाल सकते हैं, और true course से campus course, तो यह तो हो गिया campus रोज के बारे में, हम आपको बताएं हैं, campus रोज चाट पर दो तीन जगह दिया रहेगा, तो अब आपके मन में यह भी सवाल उठ रहा होगा, कि कौन सा campus रोज को हम यूज करेंगे, तो आप जहां पर भी plotting कर रहे हैं, उस plotting के nearby जो campus रोज रहेगा, वो वाला campus रोज आपको यूज करना है, बहुत दूर जो campus रोज रोज रहेगा चाट पर, उसको आपको यूज नहीं करना है, क्यों? इसके पीछे कारण यह है कि, आप जानते हैं, अलग-अलग place पर अलग-अलग variation होता है, अर्था, जगह यदि change हो गिया, तो magnetic meridian थोड़ा सा change हो जाता है, तो जो nearby campus रोज रोज रहेगा, उसको यूज किजिए, और उस campus रोज से, जो भी variation का value रहेगा, यदि आपको जरूरत है, तो वो वला variation यूज किजिए, क्योंकि आप जान रहे हैं, कि variation अलग-अलग place पर अलग-अलग होगा, तो जो nearby रहेगा, वह सही variation रहेगा, दूसरा फैदा क्या होगा, क्योंकि parallel ruler को आप बार-बार shift करके, ज़्यादा दूर ले जाएगा, तो इसमें हिलने डूलने के कारण, error होने का चांग जादे है, तो इससे भी आप बच जाएगा, तो आपको दोनों तरफ से फैदा है, तो जहां भी आप plotting कर रहे हैं, उसके nearby जो campus रोज है, उसी को आपको यूज करना है, यदि पूरा चाट में सिर्फ एक ही campus रोज दिया है, तो आपको कोई option नहीं है, आप सिर्फ उसी को यूज करिएगा, लेकिन दो तीन दिया है, तो जो आपके nearby है, उसको आप यूज किजिया, और आप लोग भी campus रोज देखिएगा, तो आप ध्यान दिजिएगा, तो आपको मिलेगा अलग-अलग campus रोज पर अलग-अलग variation भी, तो यहां पर campus रोज के बारे में समझ गया होंगे, बाहर वाला circle पर जो उपर mark किया रहता है, यहां रहता है true north, inner वाला circle पर जो marking रहता है, यहां रहता है magnetic north, अर्थात magnetic meridian को सोग करता है, दोनों के बीच का difference आप जानते हैं, variation होता है, यहां आपको east-based वाला line पर लिख के देगा, और bracket में आपको year भी लिख देता है, यहां आपको यहां बताता है कि किस साल यतना भेड़ यह संथा, उसके बाद जो annual change रहता है, उसको भी यह लिख देता है, यदि increasing होता लिख देगा, increasing 5 minute, या decreasing, यदि घट रहा होगा तो decreasing, अब increasing, decreasing कैसे depend करता है, magnetic meridian इस्ट बार shift हो रहा है, कि बेस्ट बार shift हो रहा है, अब जतना degree, जतना minute से प्रते की year यह shifting हो रहा होगा, उसके अनुसार यह decreasing, increasing लिख देगा, और present में आपको variation चाहिए, तो yearly change को आप apply किजिए, और present variation मिल जागा आपको, तो उमीद करते हैं, आज आपको चाट के बारे में basic idea चल गया होगा, एक दू लेक्चर आएगा basic चाट बर्क पर, उसके बाद direct आएंगे second matter वाला plotting पर, तो मिलते हैं next lecture में, तब तक के लिए धन्यवाद, क्यों हमें पर बेसना, झाला आपको,